हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल gyan kalash knowledge drops में। आज के सेशन में yojana magazine के जून दो हज़ार तेईस खंड पर आधारित मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करेंगे, जो कि UPSC, UPPCS और अन्य स्टेट एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण होने वाला है। इस सेशन की खास बात यह है कि इसमें हम लोग करंट और स्टैटिक पोर्शन को लिंक करके पढ़ते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं बिना समय बर्बाद किए हुए। तो आपके स्क्रीन पर पहला क्वेश्चन यहाँ पे है, हठ योग के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है और हम जो सही सुमेलित है उसको हमको चुनना है। तो पहला है षटकर्म। तो षटकर्म मतलब ये जो दिए हैं हठ योग के विभिन्न प्रकार दिए हुए हैं और उनमें से जो है उनके जो कुछ डिटेल्स दी हुई हैं कुछ से रिलेटेड क्या है। तो जैसे षटकर्म है तो षटकर्म के अंतर्गत शुद्धिकरण अभ्यास किया जाता है, तो बिल्कुल सही बात है। योगासन, योगासन में मनोभौतिक आसन होता है, मतलब शरीर और मन को जो है नियंत्रित मतलब एकीकृत करने का प्रयास किया जाता है, तो यह भी सही है। प्राणायाम, प्राणायाम में क्या कहते हैं, श्वास नियमन कहते हैं, श्वास नियमन करते हैं, मतलब श्वास के ऊपर जो है रेगुलेशन करते हैं, मतलब श्वास को अंदर लेना और श्वास को बाहर छोड़ना, यही सब इसमें करते हैं प्राणायाम में विभिन्न तरीकों से। बंध, बंध शरीर में प्राण को नियंत्रित और चैनलाइज करने के लिए, तो बिल्कुल सही है। ये सब एक के बाद एक होता है, पहले शुद्धिकरण होता है, फिर उसके बाद योग करते हैं योगासन, फिर उसके बाद प्राणायाम, फिर उसके बाद बंध करते हैं और फिर आखिरी में क्या होता है, ध्यान। तो ध्यान के सामने ध्यान। तो ये जो भी दिए हुए हैं यह सुमेलित हैं, तो पांचों सुमेलित हैं, तो सभी पांच युग्म सुमेलित हैं, तो उसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा चौथा हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्यों है ये, क्योंकि इसमें आपसे एक तो जोड़ी मिलाने के लिए दे सकते हैं जिस तरह से ये दिया हुआ है, या फिर डायरेक्ट भी पूछ सकते हैं, जैसे प्राणायाम किससे संबंधित है, तो चार ऑप्शन दे दिए, शुद्धिकरण, मनोभौतिक आसन, शरीर में प्राण को नियंत्रित करने के लिए, ध्यान के लिए, श्वास के लिए। तो प्राणायाम श्वास के लिए है, ये ध्यान में रखना है। व्याख्या देखते हैं इसकी। तो यहाँ पे सारी चीजें डिटेल में दी हुई हैं। योग के सबसे लोकप्रिय रूप में से एक है हठ योग। हठ योग के अंतर्गत क्या करते हैं, अभ्यास और भौतिक शारीरिक पहलुओं पर अधिक ध्यान केंद्रित करते हैं। और इस जो हठ योग है इसमें षटकर्म, योगासन, प्राणायाम, मुद्रा, बंध और ध्यान जैसी विभिन्न प्रथाएं सम्मिलित हैं, जिनके बारे में अभी क्वेश्चन देखे हैं। और इनको इन प्रथाओं पर, ये जो प्रथाएं हैं पांचों, इन पे अपनी इनको अपनी दिनचर्या में सम्मिलित करके स्वास्थ्य लाभ हो सकता है और हमारा कल्याण हो सकता है। तो षटकर्म क्या है, षटकर्म क्या है? शुद्धिकरण अभ्यास है, ठीक है। इसके अंतर्गत शरीर को शुद्ध करने और आगे के अभ्यासों के लिए तैयार करने में मदद करते हैं। जैसे क्या मतलब है कि जब कोई भी आप ये जितने भी योग है, प्राणायाम, मुद्रा, बंध, इन सब में सबसे पहले षटकर्म है। षटकर्म मतलब शुद्धिकरण, जो दिनचर्या होती है, नित्य कर्म होते हैं, उनको मान लीजिए समझने के लिए तो वह करना पड़ता है। फिर उसी के बाद ना आप आगे योगासन शुरू करेंगे। तो सबसे पहले षटकर्म करेंगे, फिर उसके बाद योगासन करेंगे, है ना। और देखिए यहाँ पर विभिन्न सफाई प्रथाओं द्वारा शरीर को विषमुक्त करने के बाद किया जाता है। मतलब सबसे पहले षटकर्म करेंगे तो उससे आप अपने शरीर को विषमुक्त करेंगे, जो भी अपशिष्ट पदार्थ है उनको बाहर विसर्जित करेंगे, निकालेंगे। फिर उसके बाद क्या करेंगे, विषमुक्त होकर के योगासन करना शुरू करेंगे। फिर प्राणायाम क्या है? प्राणायाम श्वास नियमन है, ठीक है। षटकर्म और योगासन के माध्यम से जब शरीर षटकर्म से तो विषमुक्त हो जाता है और योगासन के माध्यम से शरीर स्थिर हो जाता है। उसके बाद प्राणायाम शुरू किया जाता है, श्वास नियमन की क्रिया। मुद्रा और बंध, इन प्रथाओं का प्रयोग शरीर में प्राण प्राण को संचालित, नियंत्रित और चैनलाइज करने में किया जाता है, ठीक है। और बंध मानसिक ताले हैं जो शरीर में प्राण के उचित प्रवाह को बनाए रखने में सहायता करते हैं। मतलब जब आप प्राणायाम करते हैं, श्वसन आदि, उसके बाद की क्रिया है मुद्रा बंध। इसमें और गहन तरीके से जो है अपने आप को केंद्रित और जो है अपने जो प्राण को क्या है नियंत्रित और चैनलाइज करने का कार्य किया जाता है। मतलब अपनी ऊर्जा जो है उसको नियंत्रित और चैनलाइज करने का काम करते हैं। फिर ध्यान में तो सबसे महत्वपूर्ण अभ्यास है ध्यान का, ध्यान ही, और उसमें मन की पूर्ण स्थिरता की स्थिति है जिसको ध्यान कहते हैं कि ध्यान में बैठे हुए हैं। तो ये है इसका जो था क्या स्टैटिक पोर्शन। आगे चलते हैं। दूसरा क्वेश्चन है कि प्रत्यक्ष लाभ अंतरण, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और कौन सा क्वेश्चन सही है उसके बारे में बताइए। ऐसे क्वेश्चन पूछते रहते हैं क्योंकि डी बी टी चर्चा में हमेशा रहता है, वो पुराना है कार्यक्रम लेकिन चर्चा में तो है, तो आपको जानना ही चाहिए। तो डी बी टी एक सामाजिक सहायता कार्यक्रम है, बिल्कुल नहीं, ये कोई कोई असिस्टेंट का असिस्टेंस का प्रोग्राम नहीं है कि इससे किसी को कुछ मदद मिलनी चाहिए, मदद मिल रही है। ये एक तरह का जो है मतलब जिसमें क्या करते हैं कि आप डायरेक्ट जो है जिसको बेनिफिशरी है उसको जो भी बेनिफिट्स मिलने चाहिए आप पैसे वाले बेनिफिट्स डायरेक्ट प्रदान करते हैं। तो कोई प्रोग्राम नहीं है, सोशल प्रोग्राम नहीं है कोई। दूसरा देखिए, भारत में डी बी टी में केवल केवल वाला जहां आए वहां पे आपके कान खड़े हो जाने चाहिए। तो डी बी टी में केवल पात्र लाभार्थियों को नगद सहायता प्रदान की जाती है। पात्र लाभार्थियों को नगद सहायता प्रदान की जाती है, लेकिन केवल इनको नहीं, इसके अलावा भी बहुत सारी सेवाएं जो है प्रदान की जाती हैं। तो केवल लाभार्थियों को नगद सहायता नहीं दी जाती, तो केवल के कारण गलत होगा। अगर केवल ना होता तब ये स्टेटमेंट सही होता। तो दोनों ही कथन क्या है इसमें गलत है, सही नहीं है, तो ना तो एक सही है ना तो दो सही है, तो चौथा ऑप्शन हो जाएगा सही आंसर। ठीक है, अब यहाँ पे एक फैक्ट आपको ध्यान में रखना है कि ये जो डी बी टी है, डी बी टी स्टार्ट कब हुआ, ये डायरेक्ट आपसे पी सी एस में पूछा जा सकता है, यू पी एस सी में स्टेटमेंट में भी दे सकते हैं कि डी बी टी दो हज़ार सोलह में शुरू हुआ, दो हज़ार चौदह में शुरू हुआ, तो आपको लगेगा कि अरे नई गवर्नमेंट आई होगी तो दो हज़ार चौदह में शुरू की होगी। नहीं, एक जनवरी एक जनवरी दो हज़ार तेरह एक जनवरी दो हज़ार तेरह में ही इसको शुरू किया गया था डी बी टी को, ध्यान में रखिएगा। अब आपको यहाँ जरूर कंफ्यूजन हो सकता है, डी बी टी का अगर आएगा तो हो सकता है नई सरकार आई तभी सब शुरू हुआ, जनधन, आधार, मोबाइल, तो हो सकता है तभी डी बी टी शुरू हुआ। नहीं, बिल्कुल नहीं, दो हज़ार तेरह में ही शुरू हो गया था, उसी को इस सरकार ने आगे बढ़ाया है। तो एक जनवरी दो हज़ार तेरह से डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर स्टार्ट किया गया। अब यहाँ देखिए व्याख्या दिया है कि यह कोई सामाजिक सहायता कार्यक्रम नहीं है, पहले ही बता चुके हैं। और इसमें क्या करते हैं, प्रत्यक्ष लाभ हस्तांतरण पर डेटा को समेकित और नियंत्रित करने का कार्य करते हैं। मतलब जो लूप होल्स हैं, भाई अगर डायरेक्ट कैश आदि निकाल के दिया जाता था तो उसमें पैसे की चोरी ज्यादा हो जाती थी, लेकिन अब ऑनलाइन जो है खाते में ही डायरेक्ट ट्रांसफर होता है, तो इसमें जो है मतलब जो पैसे की धांधली है वो कम हो गई है, कम हो गई है लेकिन खत्म नहीं हुआ है। तो यह क्या है, नगद सहायता योजनाओं के लिए डी बी टी बैंक खाता संख्या या आधार से जुड़े खाते पर निर्भर है, है ना। मतलब जो भी स्कीम जिनमें नगद सहायता, जैसे मान लीजिए मातृत्व लाभ वाला है या फिर टी बी के लिए जो निक्षय योजना चलाई गई है, तो उसमें डी बी टी के माध्यम से बैंक खाता या आधार से खाता जुड़ा होगा तभी पैसा जा पाएगा। ठीक है, इसमें न केवल लाभार्थियों को नगद सहायता प्राप्त होती है बल्कि तीन सौ से अधिक केंद्रीय और दो हज़ार से अधिक राज्य स्तर की योजनाओं को कवर करते हुए नगद हस्तांतरण करना भी शामिल है। जैसे मान लीजिए कि जो गैस आदि होता था, गैस आदि की जो सब्सिडी है वह भी तो डायरेक्ट जाती है, तो वह भी डी बी टी के माध्यम से ही पहुंचाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, थर्ड क्वेश्चन है, प्रोजेक्ट संपूर्ण के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला स्टेटमेंट इसमें दिया हुआ है कि प्रोजेक्ट संपूर्ण एक उत्कृष्ट समुदाय संचालित पहल असम में शुरू हुई है। तो ये कम्युनिटी बेस्ड स्कीम है जिसको कहाँ शुरू किया गया, असम में। तो यहाँ पे कंफ्यूज हो सकते हैं भाई एक ही राज्य में कैसे शुरू होगा, जबकि यह सही है, पहला स्टेटमेंट सही है। दूसरा देखिए, यह परियोजना बच्चों के स्वास्थ्य और विकास के लिए एक व्यापक दृष्टिकोण प्रदान करने के विचार से प्रेरित थी। तो अब अगर ये पता है कि किससे रिलेटेड है, जैसे कुपोषण आज से रिलेटेड है, तो ये क्वेश्चन सही हो सकता है। आप मतलब ये दूसरा वाला स्टेटमेंट सही कर सकते हैं थोड़ा कॉमन सेंस लगा के। तीसरा, इस पहल के तहत एक स्वस्थ शिशु की मां को कुपोषित बच्चे की मां के साथ जोड़ा जाता है। तो उसमें क्या कह रहा है, जैसे मान लीजिए कोई एक चाइल्ड है, चाइल्ड वन, और ये चाइल्ड टू है। तो चाइल्ड वन जो है यह क्या है, स्वस्थ है, ठीक है, और चाइल्ड टू कैसा है, कुपोषित है, है ना। तो इसमें क्या करेंगे कि जो चाइल्ड वन की मदर वन होगी, एम वन होगी, और चाइल्ड टू की मान लीजिए मदर है एम टू, तो इसमें क्या करेंगे कि जो स्वस्थ बच्चा है इसकी जो माँ है उसको जो कुपोषित बच्चा है उसकी माँ के साथ क्या करे किया जाएगा, जोड़ा जाएगा, जिससे कि ये जो स्वस्थ बच्चे की माँ है यह जो कुपोषित बच्चे की माँ है उसको बहुत सारी चीजें बता सके, जिससे उसका बच्चा क्या हो, कुपोषित से ठीक हो सके, ठीक है। इस स्कीम का बहुत बढ़िया लाभ मिला है, ठीक है। तो ये महत्वपूर्ण स्कीम है, ये आपको पता होना चाहिए। डायरेक्ट आपसे पूछा जाएगा कि प्रोजेक्ट संपूर्ण किससे रिलेटेड है, तो पहली बात तो पता होना चाहिए कुपोषण या पोषण से संबंधित है। दूसरा कहाँ शुरू किया गया है, पहले असम में शुरू किया गया है। अब इसकी व्याख्या देखते हैं। तो इसमें क्या हुआ, तीनों ही स्टेटमेंट हमारे क्या हैं, सही हैं। इस तरह से इसका जो है तीसरा वाला सही हो जाएगा कि सभी तीन कथन क्या हैं इसमें सही हैं। अब इसकी व्याख्या देखते हैं। तो बच्चों के बीच कुपोषण की समस्या से निपटने के लिए दो हज़ार बीस में ये डेट ध्यान, यह सन ध्यान में रखना है कि दो हज़ार बीस का है, लेटेस्ट नहीं है, लेकिन पुराने स्कीम्स यूपीएससी खूब पूछती है, नए नहीं पूछती है, लेकिन पुराने वाले पर बहुत ध्यान रहता है। और असम के बोंगाई गांव जिले में शुरू किया गया। बोंगाई गांव नहीं है, एक जिला है, तो ध्यान में रखना है कि अब डायरेक्ट भी पूछ सकते हैं कि जैसे जोड़ी में पूछ लेते हैं या कोई क्षेत्र चर्चा में रहता है तो पूछ लेते हैं। तो बोंगाई गांव आपको दे देंगे और पूछेंगे किस स्टेट में है बोंगाई गांव, तो असम में है। इसमें एक बात ध्यान रखिएगा कि इसमें प्राथमिक शिक्षा के साथ साथ स्वास्थ्य, टीकाकरण, वजन और पोषण भी शामिल है। तो ये ध्यान में रखना है कि केवल पोषण पर बात नहीं की गई है, शिक्षा पर, प्राथमिक शिक्षा, स्वास्थ्य, टीकाकरण, ये सबको भी ध्यान में रखना है। स्वस्थ शिशु की मां को सखी मां, मतलब जो स्वस्थ शिशु था उसकी जो मां थी उसको सखी मां कहेंगे, बड़ी मदर कहेंगे, और जो कुपोषित बच्चे की मां है उसके साथ इनको जोड़ दिया जाएगा और यह जो सखी मां है यह उसका मार्गदर्शन करेंगी। अब यह प्रोजेक्ट जब चलाया गया असम में तो तीन महीने के भीतर जो नब्बे प्रतिशत से अधिक बच्चों का कुपोषण था वह समाप्त कर दिया गया। देखिए कितना बढ़िया परफॉर्मेंस इसका रहा, ठीक है। और दो हज़ार इक्कीस में लोक प्रशासन में उत्कृष्टता के लिए प्रधानमंत्री पुरस्कार के लिए चुना गया। तो ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि दो हज़ार इक्कीस में उत्कृष्टता के लिए प्रधानमंत्री पुरस्कार चुना है, इसलिए यूपीएससी में आने की संभावना ज्यादा है, क्योंकि दो हज़ार मतलब यूपीएससी कुछ एक दो साल पुराने स्कीम जो चर्चा में रहते हैं ना उनको बहुत बढ़िया से पूछती है, क्योंकि लेटेस्ट वाले तो याद रहते हैं कब शुरू किया गया कब खत्म किया गया, तो दो हज़ार बीस में शुरू किया गया, ध्यान में रखिएगा। अगला नेक्स्ट, अब यहाँ यहाँ पे एक फैक्ट मैं आपको और बता देता हूँ कि ये जो टैग लाइन है इसकी, इसकी टैग लाइन क्या है? इसकी टैग लाइन है empowered mothers and empowered mothers और हेल्दी चिल्ड्रन, ठीक है, ये इसकी टैग लाइन है मिशन प्रोजेक्ट संपूर्ण की, तो ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, फोर्थ क्वेश्चन है हमारे सामने, W H O global centre for traditional medicine, इसी का शॉर्ट फॉर्म है W H O G C T M. ऐसे क्वेश्चन UPSC पूछती है जो थोड़ा मतलब नाम बड़ा रहता है, जो देखने में थोड़ा डरावना लगे कि अरे ये कहाँ से आ गया, तो ऐसे UPSC तो पसंदीदा है। तो W H O global centre for traditional medicine के संदर्भ में लिखित कथनों पर विचार कीजिए और कौन सा कथन सही है उसमें चुनना है हमको। तो पहला स्टेटमेंट देखिए, विश्व भर में पारंपरिक चिकित्सा के लिए, अब ये देखिए global centre for traditional medicine, तो ट्रेडिशनल मेडिसिन तो पारंपरिक चिकित्सा से ही संबंधित होगा, तो वही है कि पारंपरिक चिकित्सा के लिए W H O G C T M एकमात्र वैश्विक, एकमात्र शब्द वैश्विक कार्यालय जामनगर में स्थापित किया जा रहा है। अब अगर ये आपको पता होगा तभी ये कर पाएंगे, नहीं तुक्का मारेंगे तो या तो इसको सही करेंगे या गलत करेंगे। तो एकमात्र बिल्कुल सही है कि सबसे पहला विश्व में जो जामनगर में ही स्थापित किया गया है W H O global centre for traditional medicine, तो पहला स्टेटमेंट सही है। दूसरा देखिए कि W T W H O G C T M पारंपरिक चिकित्सा के वैज्ञानिक आधार को मजबूत करने का प्रयास करता है। मतलब कि जो भी हमारा ट्रेडिशनल मेडिसिन सिस्टम था वो किस तरह से वैज्ञानिक था, कैसे साइंटिफिक था, उसको मजबूत करने का प्रयास इसके अंतर्गत किया जाएगा। तो बिल्कुल सही है पहला स्टेटमेंट भी, दूसरा भी, तो इस तरह से इसका सही ऑप्शन हो जाएगा सी। दोनों ही कथन क्या है इसमें सही है। अब यहाँ पे कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं आपको बताता हूं कि यह जो है मिनिस्ट्री ऑफ, पहली बात किस मिनिस्ट्री के अंतर्गत है, तो मिनिस्ट्री ऑफ आयुष के अंतर्गत है। पहली बात ध्यान में रखना है, मिनिस्ट्री ऑफ आयुष के अंतर्गत। दूसरा, इसको अनाउंस कब किया गया है, तीन नवंबर दो हज़ार बीस को अनाउंस किया गया है इसको। किसको? W H O G C T M बनेगा, जामनगर में स्थापित किया जाएगा, इसको अनाउंस किया गया है। अब यहाँ पे एक ग्लोबल बॉडी है W H O, World Health Organization. तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन क्या है, एक स्पेशलाइज्ड एजेंसी है, है ना, स्पेशलाइज्ड एजेंसी है किसकी, यू एन की है, और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, जेनेवा में। ये डायरेक्ट पूछ लेते हैं कि डब्ल्यू एच ओ का जोड़ी दे देंगे, W H O headquarter Geneva या कुछ और दे देंगे। तो एक बात ध्यान में रखिएगा कि स्पेशलाइज्ड है एजेंसी है, किसकी, यू एन की।
इस्टाब्लिश कब हुआ? सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस में इस्टाब्लिश हुआ डब्ल्यू एच ओ, और इसके वर्तमान में जो डायरेक्टर डायरेक्टर जनरल हैं वो है टेड्रोस अधानोम। ठीक है, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स थे जो आपको ध्यान में रखना है। चलते हैं आगे। अब यहाँ पे वही है कि विश्व का पहला और एकमात्र W H O global centre for traditional medicine Jamnagar में स्थापित किया जा रहा है। ठीक है, और ये क्या होगा, पुरानी जो चिकित्सा पद्धति है उसके वैज्ञानिक आधार, उसको साइंटिफिक प्रूफ करेगा, है ना। जैसे हम लोग दूध में हल्दी मिला के बचपन से पीते आए हैं तो क्या उसका इम्यूनिटी का क्या फायदा मिल रहा है। जैसे जो मतलब मान लीजिए जो मुखारी करते थे, दातून करते थे, नीम की दातून, ये सब प्रयोग करते थे ना, तो उसी को वैज्ञानिक आधार देंगे ये लोग। अगला क्वेश्चन, फिफ्थ क्वेश्चन है, हाफ प्लेट नियम। डायरेक्ट पूछेगा आपसे कि ये किससे संबंधित है। अब आपको लगेगा अरे ये तो प्लेट टेक्टोनिक तो नहीं है, प्लेट का नाम आ रहा है। नहीं भाई, बिल्कुल प्लेट प्लेट टेक्टोनिक वाला प्लेट नहीं है, जो खाने वाला प्लेट होता है उसके बारे में है। तो ध्यान में रखिएगा, प्लेट हाफ प्लेट किससे संबंधित। जैसे आप लोग कोई भी ऑर्डर करने जाते हैं ना रेस्टोरेंट में कि भाई हाफ प्लेट लाओ, ये सब्जी हाफ प्लेट लाना, पनीर वाली हाफ प्लेट लाना, दाल वाली, तो वही से ध्यान में रख लीजिए कि हाफ प्लेट आप खाना मंगाने जा रहे हैं। ठीक है, तो हाफ प्लेट खाने से संबंधित है यह, तो खाने से संबंधित ध्यान में रखना है। तो इसके सही कथन क्या है चुनना है। पहला देखिए, पारंपरिक भाली भारतीय थाली या जापान का बेंटो बॉक्स, इसका अच्छा उदाहरण है। सही है स्टेटमेंट, तो ध्यान में रखिएगा बेंटो बॉक्स। डायरेक्ट पूछ सकते हैं बेंटो बॉक्स किससे संबंधित है, तो ये थाली है या भोजन आदि से संबंधित है। देखिए ये पारंपरिक भारतीय थाली क्यों कहा है, क्योंकि आप देखे होंगे आप बचपन में या अभी भी जब कोई मतलब प्रोग्राम होता है घर में या कोई खास अवसर होता है, कोई मेहमान आदि आते हैं, तो घर में कुछ विशेष तरह की थालियां निकलती हैं। जो एक थाली हो, मतलब उसमें मतलब मुझे तो खाना अच्छा ही लगता था बचपन में, आपको भी अच्छा लगता रहा होगा। एक थाली ऐसी रहती जो खन खन मतलब कई उसमें पार्ट्स बने होते थे, है ना, जैसे तीन चार पार्ट्स हैं। जैसे अभी जो जोमेटो स्विगी वाले खाना भेजते हैं तो वो तो प्लास्टिक भेजते हैं, लेकिन घर में जो थालियां होती बिल्कुल नई निकलती थी। जब कोई आता था तो आ, मतलब इस कई सारे पोर्शन होते थे, सब में अलग अलग चीजें रखी होती थी, है ना। तो वो उस तरह की थाली को पारंपरिक थाली कहा जा रहा है। तो बिल्कुल सही बात है इसमें पहला स्टेटमेंट। दूसरा क्या लक्ष्य है कि इसका लक्ष्य शर्करा को न्यूनतम करना और भोजन का सेवन आधा करना है। मतलब जो कार्बोहाइड्रेट है आप कम से कम लें और जो भोजन है ज्यादा भोजन कर रहे हैं वह भी ज्यादा ना करें, पर मतलब आधा करें, जिस आधा मतलब कि आप मतलब पर्याप्त आपके लिए काम कर रहे हैं, एक्स्ट्रा मत कीजिए जबरदस्ती का, अच्छा लग रहा है तो। तो दूसरा भी सही है। तीसरा है सब्जियों का सेवन बढ़ाना है, क्योंकि इसमें जो भी ये हाफ प्लेट नियम है, हाफ प्लेट मतलब अगर आपकी ये थाली है तो इसमें हाफ प्लेट में क्या होगी, वेजिटेबल्स होंगी, आधे प्लेट में सब्जियां होंगी, बाकी आधे में आप जो भी चावल ले लीजिए, रोटी ले लीजिए, सलाद ले लीजिए, चटनी ले लीजिए, जो भी ले लीजिए, तो ये ले लीजिए। तो तीनों ही स्टेटमेंट इसमें सही है। इसका जो सही आंसर हो जाएगा तीसरा हो जाएगा, ठीक है, तो इसका तीसरा आंसर सही है। व्याख्या देखते हैं कि इससे हाफ प्लेट नियम से पहली बात ध्यान रखिए किससे संबंधित है, कि भोजन आदि से संबंधित है और आपके वजन आदि से मान लीजिए संबंधित है। पता रहेगा कि आप कितना खा रहे हैं, ठीक है। और इसमें जो ये जो थाली की बात है कि इसमें अलग अलग खाद्य पदार्थ होते हैं उसके अलग अलग पार्ट्स में, मतलब जो अलग अलग डिब्बे होते हैं उसको कह लीजिए। एक रिसर्च से पता चला है कि अगर कोई दो से तीन बार ले रहा है भोजन, उसके बजाय कोई व्यक्ति एक साथ ही अपना भोजन ले रहा है, तो जो एक साथ अपना भोजन लेके कर, करते हैं वो लोग कम खाते हैं। तो इसमें एक आंकड़ा भी दिया कि चौदह परसेंट कम खाएंगे जो कई बार भोजन लेते हैं। तो एक साथ भोजन लेना ज्यादा ही फायदेमंद है, ठीक है। अब यहाँ पे यही दिया है कि आधी प्लेट में सब्जी होनी चाहिए, हाफ प्लेट नियम के अनुसार, यही तो हाफ प्लेट है, और बाकी आधी प्लेट में अन्य खाद्य पदार्थ होने चाहिए। अगला क्वेश्चन, मिशन लाइफ, पर्यावरण के लिए जीवन शैली के संबंध में, life life style for environment के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, कौन सा स्टेटमेंट इसमें सही है, उसी सही के बारे में हमको बात करना है। तो मिशन लाइफ जो है पहला देखते हैं, भारत के नेतृत्व में पर्यावरण की रक्षा खूब चर्चा में था यह, लेकिन पुराना हो गया है। तो जैसे ही पुराना हो जाता है ना, वैसे ही यूपीएससी के दिमाग में चढ़ जाता है। तो मिशन लाइफ भारत के नेतृत्व में पर्यावरण की रक्षा और संरक्षण के लिए, पर्यावरण की रक्षा और संरक्षण के लिए व्यक्तिगत और सामुदायिक कार्रवाई को बढ़ावा देने के लिए वैश्विक जन आंदोलन है। तो बिल्कुल सही बात है, है ना, बहुत जनरल सी बात है, इसमें कोई बहुत तीस मार खां वाली बात ही नहीं है। तो लाइफ, कई जगह लाइफ का फुल फॉर्म पूछ लेते हैं, life style for environment. Mission life के बारे में पूछ लेंगे तो भारत की पहल है यह, ठीक है, भारत के नेतृत्व में शुरू की गई है, इसलिए महत्वपूर्ण हो जाती है। पहला स्टेटमेंट सही। दूसरा, भारत अपने राष्ट्रीय स्तर पर नेशनली डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशन लाइफ को शामिल करने वाला पहला देश है, इसलिए ये महत्वपूर्ण है। पहला देश, बहुत सारे जैसे यूपी पीसीएस क्या करेगा कि कह देगा कि लाइफ को अपने एनडीसी में शामिल करने वाला पहला देश है। चार देश दे देगा, यूएसए, चीन, फ्रांस और भारत। तो आपको लगेगा अरे यार यूएसए इन सब में कहीं आगे रहता है तो वही होगा, लेकिन गलत है। भारत अब पर्यावरण के मामले में भारत सबसे ज्यादा ध्यान दे रहा है। तो पहला और दूसरा दोनों ही सही है, तो इसमें जो सही आंसर हो जाएगा तीसरा हो जाएगा कि दोनों ही कथन क्या है, सही है।
अब कॉप छब्बीस हुआ था, COP twenty six United Nations Framework Convention on Climate Change, तो जलवायु परिवर्तन पर जो संयुक्त राष्ट्र फ्रेमवर्क कन्वेंशन है उसका जो कॉप छब्बीस है वो कहाँ हुआ था? ग्लासगो में हुआ था। वहीं ग्लासगो में जो है भारत ने जो है यह मंत्र दिया था कि पर्यावरण के लिए जीवन शैली हो, मतलब हमारा जो लाइफ स्टाइल है वो ऐसी हो कि एनवायरमेंट के लिए हो, मतलब जैसे हम लोग ट्रेडिशनली चीजों को यूज करें जो कि, या फिर जो भी मॉडर्न चीजों को यूज करें, लेकिन उनसे एनवायरमेंट को बहुत ज्यादा खतरा ना होने पाए, ठीक है। अब यहाँ मैं आपको कुछ, जैसे यहाँ पे हमारे सामने आया है United Nations Framework Convention on Climate Change, ठीक है, ये बॉडी ध्यान में रखना है। अब इसके बारे में कुछ चीजें मैं आपको बताता हूँ। जैसे यह जो है यह एक कन्वेंशन है, तो यह कन्वेंशन साइन हुई होगी, तो ये साइन कब हुआ है? साइन हुआ है यह चार से चौदह जून उन्नीस सौ बानवे के बीच में साइन हुआ है कन्वेंशन, और उस समय पर एक सौ चौवन स्टेट थे। और जो यह तब हुआ था कॉन्फ्रेंस, उसका नाम अलग था, तब उसका नाम था United Nation Conference on Environment and Development. तो डायरेक्ट यही पूछा जाता है U N C E D कब हुआ था, यह कॉन्फ्रेंस कब हुआ, तो उन्नीस सौ बानवे में हुआ। इसी को ही अर्थ समिट या फिर रियो डी जेनेरियो वाली समिट भी कहते हैं, तो अर्थ समिट भी इसी को कहा जाता है, ध्यान रखिएगा उन्नीस सौ बानवे में हुआ था। और यह फोर्स में कब से आया है, तो फोर्स में आया है इक्कीस मार्च उन्नीस सौ चौरानवे से यह U N F triple C जो है फोर्स में आया, ठीक है। इसी के अंतर्गत एक प्रोटोकॉल किया गया था, क्योटो प्रोटोकॉल, ठीक है। क्योटो प्रोटोकॉल कब किया गया, साइन किया गया उन्नीस सौ संतानवे। डायरेक्ट पूछते हैं कि क्योटो प्रोटोकॉल साइन किया गया उन्नीस सौ संतानवे में। ये तो कई बार पूछा गया है कि अर्थ समिट कब हुआ, उन्नीस सौ बानवे में, कहाँ हुआ, रियो डी जेनेरियो ब्राजील में हुआ। या फिर पूछते हैं रियो समिट कब हुआ, उन्नीस सौ बानवे में। रियो समिट किससे संबंधित है, जलवायु परिवर्तन से संबंधित है। तो क्योटो प्रोटोकॉल जो है साइन हुआ उन्नीस सौ संतानवे में, और यह जो कार्य किया यह दो हज़ार पाँच से लेकर के दो हज़ार बीस के बीच में यह प्रोटोकॉल जो है लागू रहा। इसमें क्या था, ये देखिए जो, जो U N triple C है ना, इसका मेन काम यही है कि जो जलवायु परिवर्तन है उससे कैसे निपटा जाए या उसके बारे में अध्ययन करना। जलवायु परिवर्तन जैसे ग्लोबल वार्मिंग हो गया, ग्रीन हाउस इफेक्ट हो गया, ये सब। तो ये ग्लोबल वार्मिंग हो या ग्रीन हाउस इफेक्ट हो, इन सब में सबसे महत्वपूर्ण जो है वह हो जाता है ग्रीन हाउस गैस।
तो ये जो क्योटो प्रोटोकॉल है उसमें ग्रीन हाउस गैसें जो है उसमें सात ग्रीन हाउस गैसों के बारे में इन्होंने कहा कि भाई इनको हमको कम करना है, भाई अगर ग्लोबल वार्मिंग कम करना है तो उन गैसों का नाम महत्वपूर्ण है। डायरेक्ट पूछ लेते हैं कि क्योटो प्रोटोकॉल में भाई ग्रीन हाउस गैसें तो कई सारी हैं, लेकिन क्योटो प्रोटोकॉल में कौन कौन सी गैसें सम्मिलित किया गया, तो उनमें कार्बन डाइऑक्साइड है, मेथेन है, नाइट्रस ऑक्साइड है, हाइड्रोफ्लोरोकार्बन्स है, परफ्लोरोकार्बन्स है, और सल्फर हेक्साफ्लोराइड है, और नाइट्रोजन ट्राइफ्लोराइड है। ठीक है, तो ये ध्यान में रखना है कि मतलब सात जो गैसें हैं वो क्योटो प्रोटोकॉल के अंतर्गत जो है ग्रीन हाउस गैसों में सम्मिलित किया गया है। इसका प्रिंसिपल क्या है? इसका प्रिंसिपल है common but differentiated responsibility. Kyoto protocol का कॉमन बट डिफरेंशिएटेड रिस्पॉन्सिबिलिटी इसका क्या है, प्रिंसिपल है। ठीक है, अब क्योटो प्रोटोकॉल को ही सुपरसीड किया है किसने? पेरिस एग्रीमेंट ने। पेरिस एग्रीमेंट ने इसी को सुपरसीड किया है, इसी के आगे का पोर्शन है जो कि कब आ, मतलब फोर्स में आया है, दो हज़ार सोलह में आया है। अब पेरिस एग्रीमेंट में क्या है कि पेरिस एग्रीमेंट में दो चीजें हैं। एक तो कि भाई यहाँ पे टेम्परेचर की बात हुई है कि टेम्परेचर कितना बढ़ेगा, तो यहाँ पे यह रखा गया कि इस सदी के अंत तक, मतलब मतलब ये जो इक्कीसवीं सदी चल रही है, यह जब लास्ट हो, इस सदी के अंत तक जो ग्लोबल एवरेज टेम्परेचर बढ़े, ग्लोबल एवरेज टेम्परेचर जो बढ़े, वह जो औद्योगिक उस औद्योगिक क्रांति थी उसके पहले का जो टेम्परेचर था उससे दो डिग्री सेल्सियस से ज्यादा ना बढ़े। बात समझ में आ रही कि नहीं? मतलब औद्योगिक क्रांति के पहले जो वैश्विक औसत तापमान था वो जितना भी था, मान लीजिए वो पंद्रह था, तो जब अभी जो बीसवीं सदी चल इक्कीसवीं सदी चल रही है, यह जो समाप्त हो तो जो तापमान बढ़े उस उस समय के हिसाब से वह सत्रह डिग्री, मतलब जो सत्रह है, पंद्रह डिग्री सेल्सियस था तो सत्रह से ज्यादा ना हो, मतलब दो ही डिग्री सेल्सियस बढ़े। और हमको इस पे और भी एक बात है कि हमको प्रयास करना है कि दो भी ना हो, डेढ़ तक जो है इंक्रीज हो। ठीक है, मतलब डेढ़ ही डिग्री सेल्सियस बढ़े, अगर बहुत मुश्किल होता है तो दो बढ़े, लेकिन दो से ज्यादा ना हो जाए, नहीं समस्या खड़ी हो जाएगी। तो यही पेरिस एग्रीमेंट में जो है इसमें बात की गई है। ठीक है, अब यहाँ पे कुछ और फैक्ट है जो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे यहाँ पे कॉप छब्बीस की बात आई कि ग्लासगो में हुआ था यह, तो कॉप सत्ताईस कहाँ हुआ ये आपको पता होना चाहिए, डायरेक्ट जोड़ी भी मिलवा सकते हैं आपसे। तो कॉप सत्ताईस कब हुआ? दो हज़ार बाईस में हुआ। कहाँ हुआ? शर्म अल शेख में हुआ। कहाँ पे? मिस्र में। ठीक है, ध्यान रखिएगा। कॉप अट्ठाईस फिर कहाँ हुआ? कॉप अट्ठाईस तेईस में हुआ, दो हज़ार तेईस में हुआ, और हाल ही में हुआ था दुबई में, यू ए ई में हुआ था। ठीक है, अब कॉप उनतीस कब होगा? तो दो हज़ार चौबीस में होगा। कहाँ होगा? बाकू में होगा। और बाकू क्या है? अजरबैजान की राजधानी है।
तो कॉप ट्वेंटी थर्टी हो गया, अब ट्वेंटी नाइन हो गया ना, तो कॉप थर्टी कब होगा? ट्वेंटी फाइव में, दो हज़ार पच्चीस में, और कहाँ होगा? बेलेन में होगा, जो कि कहाँ है? बे से ब्राजील, ठीक है। तो ध्यान में रखना है कि कॉप ट्वेंटी सेवन दो हज़ार बाईस में शर्म अल शेख मिस्र में, कॉप ट्वेंटी एट दो हज़ार तेईस में दुबई यू ए ई में, कॉप ट्वेंटी नाइन दो हज़ार चौबीस बाकू में, कॉप थर्टी जो है दो हज़ार पच्चीस में होगा बेलेन ब्राजील में, ठीक है। तो ये जो ऐसे पढ़ना है आपको, जो चर्चा में है उसके स्टैटिक पोर्शन को जानिए, क्योंकि वहीं क्वेश्चन बनता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन जो है, जल संचयन तकनीक, मतलब कैसे वाटर को स्टोरेज किया जाता था ट्रेडिशनल तरीके से, उनके संबंध में युग्म है, उनको जोड़ी मिलाना है, कौन सा सही युग्म सुमेलित है। टंका, तो टंका तमिलनाडु सही है। जोहड़ राजस्थान, जोहड़ जोहर, जोहर याद रखिए, जोहर जो है इसी क्षेत्र की घटना है, जौहर, जिसमें महिलाएं जो हैं मतलब सती की तरह ही है कि अब सामूहिक सती कह सकते हैं जो जो जौहर होता था। तो जोहड़ राजस्थान, जाबो जाबो नागालैंड सही है, तीनों ही सही सुमेलित हैं, तो तीसरा इसमें सही आंसर हो जाएगा, ठीक है, तीनों युग्म सुमेलित है। व्याख्या वही दिया है कि मतलब ये जल संचयन की अनोखी तकनीक गुजरात और राजस्थान की बावड़ियां जो हैं और ये सब दिया है। तो तमिलनाडु के भूमिगत टैंक जो है उनको टंका कहते हैं, राजस्थान के चेक डैम जो है जोहर, चेक डैम मतलब छोटे छोटे डैम, और नागालैंड की जाबो प्रणाली। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित पर विचार कीजिए और आयुष मंत्रालय द्वारा कितनी वैकल्पिक स्वास्थ्य देखभाल प्रणालियों को कवर किया गया है। तो आयुष आयुष का फुल फॉर्म आपको अगर पता है तो आप ये क्वेश्चन आराम से कर लेंगे। तो AYUSH, A Y U S H, AYUSH का फुल फॉर्म देखिए, ए से होता है आयुर्वेद, ठीक है, आयुर्वेद, फिर बाई से योगा, और एम नहीं है लेकिन इसमें नेचुरोपैथी हो जाता है, ठीक है। तो आयुर्वेद, योगा, नेचुरोपैथी, यूनानी, सिद्धा और होम्योपैथी, ठीक है। तो कितने हो गए, एक दो तीन चार पाँच छह, ठीक है। देखिए ये सब इसमें है कि नहीं, आयुर्वेद है, यूनानी है, होम्योपैथी है, सिद्धा है, योग है और प्राकृतिक चिकित्सा है। तो ये सारे जो हैं आयुष के ही पार्ट हैं। तो इन सबको आयुष मंत्रालय द्वारा वैकल्पिक स्वास्थ्य देखभाल प्रणालियों में कवर किया गया है, छह छवों को। तो सभी छह जो हैं कवर किए गए हैं, तो सही आंसर है। तो आयुष का फुल फॉर्म आयुर्वेद, योग, नेचुरो नेचुरोपैथी, यूनानी, सिद्धा, होम्योपैथी। चलिए अब यही है कि इसमें एक चीज है कि आयुष मंत्रालय ने आयुर्वेद, यूनानी, होम्योपैथी, सिद्धा, योग, प्राकृतिक चिकित्सा में रिसर्च के लिए स्वायत्त संस्थान के लिए पांच अनुसंधान परिषद भी गठित किए हैं। तो ये एडिशनल फैक्ट है, ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मलखम्ब क्या है? मलखम्ब अगर सुने होंगे तो आपके दिमाग में होगा इमेज क्या होता है, है ना। एक लकड़ी का खंबा होता है और उसी पे जो है कोई भी जो व्यक्ति है वह बहुत सारे प्रदर्शन करता है, जिम्नास्टिक आदि के तरह प्रदर्शित करता है, बहुत सारी जो है क्रियाएं करता है इस पर। तो मलखम्ब क्या है, इसका जो सही आंसर है, मैं आपको सही आंसर बताता हूं, आप बाकी पढ़ सकते हैं। इसमें ये देखिए तीसरा वाला, वर्टिकल लकड़ी के खंभे पर किया जाने वाला व्यायाम का एक गतिशील। क्यों डायरेक्ट मैं बताऊं, जैसे मान लीजिए आप नहीं पढ़ रहे हैं तो डायरेक्ट आपको आंसर ही पता चलेगा ना, तो कंफ्यूज होने का दिमाग में आएगा ही नहीं। तो वर्टिकल लकड़ी के खंभे पर किया जाने वाला व्यायाम का गतिशील रूप है मलखंभ। ठीक है, यह एक शारीरिक व्यायाम का रूप भी माना जाता है, इससे जो ताकत है शरीर में लचीलापन चपलता बढ़ता है। तो मलखंभ ध्यान रखिएगा, पारंपरिक भारतीय खेल है। यूपीएससी जोड़ी मिलवाती है, जैसे मार्शल आर्ट पे क्वेश्चन पूछा गया था कि कौन से क्षेत्र का कौन सा मार्शल आर्ट है, जैसे कलारी पैट्टू हो गया केरल का, गटका हो गया पंजाब का, तो ऐसे ही ये पूछते रहते हैं। तो पारंपरिक खेल है, ध्यान रखना। नेक्स्ट है मिलेट्स, मोस्ट इंपॉर्टेंट। मिलेट्स के संबंध में लेकर विचार कीजिए, कौन सा कथन सही है। पहला स्टेटमेंट देखते हैं, क्या छोटे बीज वाली घासों को वर्गीकृत करने के लिए एक सामान्य शब्द है जिन्हें अक्सर पोषक अनाज, न्यूट्रिशनल फूड और शुष्क भूमि अनाज कहा जाता है। बिल्कुल बात है, मिलेट्स जो है आज के समय में सबसे महत्वपूर्ण चीजें हैं, क्योंकि यह तो न्यूट्रिशियस है, दूसरी तो यह जलवायु के अनुसार जो है, जलवायु परिवर्तन के अनुसार बहुत ही बढ़िया फसलें हैं जो जलवायु से ज्यादा प्रभावित नहीं होंगी परिवर्तन से। पहला स्टेटमेंट सही हो गया। दूसरा देखिए, मिलेट कम पानी, बिल्कुल बात है, उर्वरक और कीटनाशक के साथ कम उपजाऊ मिट्टी में भी उगाया जा सकता है, तो बिल्कुल सही बात है, है ना। मोटे अनाज हैं तो इनके लिए बहुत पानी नहीं चाहिए, बहुत उपजाऊ मिट्टी नहीं चाहिए, आसानी से कम उपजाऊ भूमि पर उग जाते हैं। तो दोनों ही स्टेटमेंट सही है, इसलिए तीसरा सही हो जाएगा। दोनों ही कथन क्या है, पहला और दूसरा सही है। ठीक है, व्याख्या देखते हैं कि इनमें जो मिलेट्स है इनमें क्या क्या सम्मिलित है, जैसे ज्वार है, मोटी बाजरा है, रागी है, छोटा बाजरा है, फास्टेल बाजरा है, प्रोसो बाजरा है, बार्नयार्ड बाजरा है, कोडो बाजरा है। जैसे कोदो आप, मैंने तो देखा है बचपन में, पता नहीं आप लोग देखेंगे, कोदो आप लोग देखे होंगे, मतलब एम पी में मैंने अपने नानी के यहाँ देखा था, छोटे छोटे कोदो होते थे, उनको रखा जाता था काफी समय तक, मतलब वो यूज होते थे। जब अकाल अकाल पड़ता था तो यही सब काम देता था, कोदो हो गया, बाजरा हो गया।
ये अधिक कठोर और सूखा प्रतिरोधी फसलें भी हैं। सूखे प्रतिरोधी मतलब सूखा पड़ जाए तो इनको कोई प्रभाव नहीं पड़ता। जलवायु स्मार्ट अनाज भी कहते हैं इनको, तो ये ध्यान रखिएगा, जलवायु स्मार्ट अनाज किसको कहते हैं, मिलेट को कहते हैं। आगे अब यहाँ पे मैं आपको मिलेट संबंधी कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट बताऊंगा, क्योंकि मिलेट जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है भारत के हिसाब से, क्योंकि भारत में ज्यादा बहुत उत्पादन बढ़िया अच्छा खासा होता है इसका, और परंपरागत रूप से भारत के लोग इसका यूज करते हैं। अब तो नहीं करने लगे हैं, तो फास्ट फूड पर चले गए हैं, इसीलिए बहुत सारी बीमारियां फैल रही हैं। तो मिलेट के एरिया पर बात करते हैं, और यह एक थोड़ा मतलब तुलनात्मक अध्ययन है जिसमें हम लोग उन्नीस सौ उनचास पचास और दो हज़ार तेरह चौदह के बीच में तुलना करेंगे। तो जो एरिया है, तो उन्नीस सौ उनचास पचास में जो एरिया था वो इक्यावन दशमलव चार चार लाख हेक्टेयर था एरिया भारत में, किसका, मिलेट की खेती का। यह दो हज़ार तेईस में क्या हुआ, घट करके दो हज़ार तेरह चौदह में सात पॉइंट दो पाँच लाख हेक्टेयर हो गया। देख रहे हैं कितना एरिया घट गया, पहले कितना खेती करते थे हम लोग। फिर उसके बाद प्रोडक्शन पर देखते हैं कि प्रोडक्शन में क्या हाल हुआ भाई। तो प्रोडक्शन जो उन्नीस सौ उनचास पचास में होता था वह बारह साढ़े बारह बारह दशमलव पाँच तीन मिलियन टन होता था। तो उन्नीस सौ उनचास पचास में बारह दशमलव पाँच तीन मिलियन टन। दो हजार तेरह चौदह में कितना हुआ, सत्रह दशमलव दो जीरो मिलियन टन। ठीक है, तो यहाँ पे क्या हुआ, देखिए एरिया तो घटा है लेकिन प्रोडक्शन क्या हुआ है, बढ़ गया है, क्योंकि हमारे पास अब हम इनमें भी फर्टिलाइजर, थोड़ा सिंचाई आदि का प्रयोग करने लगे हैं, अच्छे बीजों का प्रयोग करने लगे हैं, इसलिए। और यह बात स्पष्ट हो जाएगी जब हम लोग देखेंगे प्रोडक्टिविटी। तो प्रोडक्टिविटी उन्नीस सौ उनचास पचास में जो थी वह तीन सौ चौरासी किलोग्राम पर हेक्टेयर थी, मतलब एक हेक्टेयर में तीन सौ चौरासी किलोग्राम होता था। लेकिन दो हज़ार तेरह चौदह में वो कितना होगा, बढ़कर ग्यारह सौ ग्यारह किलोग्राम पर हेक्टेयर हो गया। ये एक सर्वे है जो यह बता रहा है कि हमारा एरिया तो ए, मोटे अनाज का घटा है लेकिन हमारा प्रोडक्शन और प्रोडक्टिविटी बढ़ा है। तो हमको और एरिया अपना बढ़ाने की जरूरत है जिससे ज्यादा ज्यादा और उत्पादन कर सके, ठीक है, और उत्पादन कर सके। और यह मोटे अनाज जो है भविष्य का अनाज है, फ्यूचर ग्रेन है, तो इसको हमको ध्यान में रखना है। अब और इसमें कुछ फैक्ट हैं, इसको पहले हटा देते हैं, नोट कर लिए होंगे आप लोग। अब आगे इसमें चल, इसमें कुछ और फैक्ट है, जैसे कि कुछ प्रोग्राम है इससे रिलेटेड जो महत्वपूर्ण है, ध्यान में रखना है। और साथ ही में इसका जो प्रोडक्शन है कि इंडिया में कितना होता है विश्व की तुलना में, तो वो थोड़ा बता देता हूं आपको, क्योंकि ये टॉपिक चर्चा में रहता है इसलिए। तो इसमें एक बात ध्यान रखिएगा कि दो हज़ार सात में एक मिशन चलाया गया, नेशनल मिलेट मिशन दो हज़ार सात में चलाया गया, दिमाग में रखना है। क्यों? जिससे कि प्रोडक्शन को बढ़ाया जा सके और कंजम्पशन को क्या किया जा सके, बढ़ाया जा सके। फिर दो हज़ार अठारह में दो हज़ार अठारह में भारत ने नेशनल दो हज़ार अठारह को नेशनल ईयर ऑफ मिलेट घोषित किया था। किसने? भारत ने। ध्यान रखिएगा, भारत ने नेशनल ईयर ऑफ मिलेट घोषित किया दो हज़ार अठारह में। एक और प्रोग्राम चलाया गया था, initiative for nutritional security through in intensive millet production, millet production short में इसको कहते हैं I N S I M P. Full form क्या है? Initiative for nutritional security through intensive millet production. Millet production को बढ़ाने के लिए इंटेंसिव मतलब मिलेट प्रोडक्शन बढ़े और साथ ही में अवेयरनेस भी बढ़े मिलेट के खिलाफ, मतलब मिलेट के लिए, तो इसके लिए प्रोग्राम चलाया गया। ध्यान रखिए, कभी पूछ ले कि आपसे I N S I M P किससे संबंधित है, तो एम पी से याद रखिए मिलेट प्रोडक्शन, है ना, मोटे अनाज एम पी में ज्यादा होंगे मान लीजिए, ध्यान रखना है, समझने के लिए, याद रखने के लिए बता रहा हूँ। अब यहाँ पे एक चीज ध्यान में रखिए कि दो हज़ार तेईस में दो हज़ार तेईस को फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन और यूनाइटेड नेशंस ने मिल करके दो हज़ार तेईस को भारत के मतलब प्रयासों से दो हज़ार तेईस को international international year of millet घोषित किया गया है दो हज़ार तेईस को, ठीक है। दो हज़ार अठारह को भारत ने खुद घोषित किया था नेशनल ईयर ऑफ मिलेट, और दो हज़ार तेईस को भारत के ही प्रयासों से एफ ए ओ यू एन ने इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट घोषित किया है। एक शब्द और आपको ध्यान रखना है कि बजट जो है दो हज़ार तेईस चौबीस में वित्त मंत्री ने हमारे एक शब्द दिया था श्री अन्न, तो श्री अन्न किससे रिलेटेड है? मोटे अनाज से ही संबंधित है। और साथ ही में अब पी डी एस जो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, उसमें भी ये मोटे अनाज जो हैं गरीबों को, जो बिलो पॉवर्टी लाइन है, उनको वितरित किया जाएगा। प्रोडक्शन संबंधी एक फैक्ट मैं आपको बताऊं तो अस्सी परसेंट जो मिलेट का प्रोडक्शन है वो एशिया में एशिया में भारत करता है, मतलब एशिया में अस्सी परसेंट मिलेट भारत उत्पन्न करता है। और वर्ल्ड में देखेंगे तो टोटल वर्ल्ड में बीस परसेंट जो है मिलेट प्रोडक्शन भारत करता है। तो ये मिलेट से संबंधित जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट बातें थी मैंने आपको बता दिया है, ध्यान में रखना है। तो इस तरह से जो है आज का ये योजना का सेशन समाप्त होता है। अगर आप यहाँ तक जुड़े रहे तो उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप देखे होंगे तो आपको पता ही चला होगा कितना इंपॉर्टेंट सेशन है, कितने महत्वपूर्ण क्वेश्चंस मैं लाता हूँ। तो आपको जुड़े रहना है और लोगों से शेयर कीजिए। और कई इसी तरह के वीडियो डाले जा चुके हैं योजना कुरुक्षेत्र और डाउन टू अर्थ पे, उसको जाके देखिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, जुड़े रहिए, आगे भी ऐसे वीडियो आते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।